मित्रो प्रणाम आज बनाएंगे मैंगो शेक केवल पांच चीजों से यानि फटे हुए आम, दूद, काजू, शेहर और इलाइची पाउडर आईए शुरू करते हैं करते हुए ताजा आम देंगे आम ज्यादा पकेना हुए और नहीं ज्यादा कच्छे हुए देखिए इस तरह के आम होने चाहिए तोटे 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 में काटकर अमने ट्रे में रबनी थे और जाज में डाल रहें इसे अलका सा मिक्सी में डाल कर मिक्स करेंगे उससे पहले हम इलाइची पाउडर डाल कर देखते हैं जादा मिक्स करना है तो जादा मिक्स करना है अब इसमें दूद डालेंगे जो पहले गरम कर लिया था अच्छा गाड़ा दूद है और ठंडा होने के बाद ही इसमें डालें दो तिन सेकंड के लिए मिक्सी में मिक्स करें और अब इच्छा अनुसार इसमें एक या दो चम्मच शहद के डालें चीनी की वजाए शहद डालें तो इसमें खुश्व ज्यादा असरदार होगी अब छोटे टुकडो में कटे हुए काजू डालेंगे ध्यान रहे ज्यादा छोटे ना हो टुकडे इसमें की भच्टे इसमें प्लिक्स करें देखिए मेहनत कुछ भी नहीं है इसमें और बैस आपका मैंगो शेक त्यार चाहें तो आप इसमें अखरोट बादाम या केसर वगरा भी डाल सकते हैं लेकिन यह ठीक है इतना ठीक है दोस्तो थैंक यू फॉर वाचिंग लेकिन नहीं है दिसमें लेकिन अभी बादाम